कि मैं जब reporting में जाती हूं तो खलाश टीचर में नैन मटका होता है और वो वीडियो भी वाइरल होती है और आप लोग के बीच भी आती है और आप इल्जाम लगाती है कि उसका चकर था तो तुम मा नहीं हो अगर तुम मा होती तो तुम ऐसी बाते नहीं करती बत तमीच के त को अगर सही बोलेंगी तो आप जुत्ता खाने का काम करती हैं तुम जो पचर-पचर करती हो टीचर मैम के कैरेक्टर के बारे में मत कहिए तो मैम का कैरेक्टर तुम बताओ अगर सरकारी स्कूल की वेवस्था अच्छी होती तो तुम लोग रोड पे भीक मांगती दो सो हजार इसके नाम पे आप लोग अपना धंदा चलाती हैं इसकूल में पैसा देते हैं तो बच्चे पर आते हो ऐसी ऐसी प्रिंस्पल को लात जुत्ता मार के बाहर करना चाहिए बपकट वाली को तो दो थपर लगना चाहिए उस तो प्रिंस्पल के लाइक ही नहीं है हिपी कट वाली एको बॉइकट वाली आती है मैडम बुरापे में मीडिया के सामने कबरेज करने के लिए कि मैं मैं रिजायन दे दोंगी इस उमर में हिपी कट बॉइकट कटा करके मीडिया के पास आ करके बेहूदगी वाली सवाल जब का जवाब देने का कोई अधिकार न नहीं ना, तुम्हारे घर में भी उलाद है, कोमल मिसरा, नाम से कोमल नहीं है, अंदर से कुकरमी है, अभी शेख राय और सोनम मिसरा में क्या सम्मन्ध है, बच्चे को मारने के लिए बुलाई थी, पहले भी जाएं देखे आती, उसके बाद पचल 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 बोलती बुर् ऐसे प्रिंस्पल को फासी होनी चाहिए, नमस्कार आप देख रहे हैं देशवानियोज, आजमगर की बच्ची, 14 साल के, आज एक मौतरमा स्कूल टीचर बनके सामने आती है, वो भी मेडिया में अपने आपको चमकाने के लिए, बच्चा जो कुदा है छट से, सिर्फ अप जो भी हो, जैसे सुन रहा है, पता नहीं है, कि बहुत मारा गया था, बच्ची बहुत डरी थी, इतना ना डराएं, कि बच्चे डर के कारण कोई गलत कदब उठा लें, 45-46 साल की सर्विस पे, मैं इसलिए रिजाइन करूंगी, कि हमने जो अपना टाइम गया, तो वो बेक एक तो बब कट उम्र होगा, अभी भजन करने का, और वो कहती है कि हम टीचर बन करके, भाई टीचर थे, और हम इस्तिफा दे देंगे, तो आपका तो अभी राम नाम जपने का दिन आ गया, मैडम, आप इस्तिफा दे दीजे ना, आप 14 साल की बच्ची के बारे में कहती है कि मोबाईल लेके क्यों आया, आपने देखा था, की पेड वाला मोबाईल था, ऐसा क्या कर दिया उस प्रिंस्पल ने उसके साथ, उस अभी सेख राई ने उसके साथ, ये जानने की ज़ुरत है, गलत का गलत ही बोलना सिखिए, गलत को अगा आप सही बोलेंगी, तो आप ठूत अले काम करती है। चुत्ता सेख घृतमरा के बारे में में बात करती है। एक और मोतरमा है। लेकिन स्ट्रेस तो हमें ये गाइडियन्स व स्कूल बच्चों की वज़े से होता है ना बच्चों को आज तक मार नहीं सकते थे ठीक है अब डाट भी नहीं सकते हो बोल भी नहीं सकते हो तो फिर बच्चा स्कूल आएगा क्यों क्याती हैं कि बच्चों को इसकूल क्यों भेशते हैं अरे में हमारे बज़े से तुमारा घर का ख़र्चा चलता है ये जो पैसे मिलते हैं प्राइबेट इसकूल को चिरलेंगर्स इसको नाम रख देने से बच्चों के भविस के साथ खिलवार करने का कम आप लोग करती हैं प face के रूप में हो dress के रूप मेंおお आप लोगों ने मनमानी कर ली है और मनमानी हमने आपको दिये करने की आप हमारे बच्चों का भविस्ट मराने का काम करती है लेकिन उसी के पैसे से हमारे पैसे से parents के पैसे से आपका घर चलता है नहीं तो भीक मागोंगी तुम जो पचर-पचर करती हो टीचर जो कहती है freedom speech है मैम के character के बारे में मत कहिए तो मैम का character तुम बताओ तुमको कितना पैसा मिला है मीडिया में आने के लिए अगर सरकारी school की वेवस्ता अच्छी होती तो तुम लोग road पे भीक मांगती प्रिंस्पल नाम का कोई चीज नहीं होता तक school में ताले लग जाते सरकारी school की वेवस्ता अच्छी नहीं है UP में भी सरकारी school की वेवस्ता अच्छी नहीं और जितनी सरकारी school है अब आदी उतना ज़्यादा है और तुम लोग पहले तो school खोलती हो private बच्चों को अपैरेंस को लुभाती हो जब आपके हाँ बच्चे की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो मनमाना फिस उसके बाद कपरे पर ड्रेस कोड पर आए जीन पानसो दोसो हजार इसके नाम पे आप लोग अपना धंदा चलाती है school का धंदा समझने की जवरत है और हाँ freedom speech madam इसको नहीं कहते मेडिया के सामने आकर आपने उस बच्ची का चेहरा साइद नहीं देखा होगा या तो तुम मा नहीं हो अगर तुम मा होती तो तुम एसी बाते नहीं करती बत्तमीच के तरह कहती नहीं कि freedom speech यह नहीं होता है कि किसी के character को चालने का काम आपकी so-called principal ने किया उस छोटी सी बच्ची की मानसिक्ता के साथ खिलवार आपके principal और अभी से एक राई ने किया उस बच्ची के हातों में समान रख करके पूरे school घुमाने का काम आपके principal ने किया क्या सबूत है जिस तरीके से freedom speech की तुम बात कर रही हो क्या सबूत है कि वो जो समान था वो उस बच्ची का था क्या सबूत है principal बोल देगी रात है तो रात है दिन है तो दिन है यह अभी सेख राय देखने से चुछंदर लगता है देखने से गुंडा टाइप लगता है और मैडम तो और दो नंबर की लगती है यह दोनों का मिली भगत है अब बच्ची को देखिए न बच्ची को थोड़े से चेहरे से निहार के देख लो कि बच्ची का सारेरिक विकास कितना है, मानसिक विकास कितना है, अभी उसको जवरत्थी प्यार की, मान लेते हैं थोड़ी देर, कथा कथी, कि मैडम साच बोल रही है, तो क्या, कभी किसी स्कूल में सुना है, कि मैडम छतपड से कुद के मर गई, हमने सुना है, कि मैडम और का संबन्ध होते इस्कूल में चूकि मैं जब रिपोर्टिंग में जाती हूं तो क्लाश टीचर में नैन मटका होता है अब वो वीडियो भी वाइरल होती है और आप लोग के बीच भी आती है लेकिन 14 साल की बच्ची का 14 साल की बच्ची का की बाप कह रही हूं जो अपने माबाप के हाथों से खाना खाती होगी उसको सही से दुनिया जीने का भी उसको सलीका नहीं होगा उसके माबाप ने सिखाया होगा और तुमने इससे क्या कह दिया जो बच्ची इतनी डर गई ऐसा कौन सा बाप कह दिया पूरे मार्केट में पूरे स्कूल में उसको गुमा मेरी जायन दे दोंगी तुम्हारा उमर है भगवान को के उपर जाओ भगवान का पूजा करो इस उमर में हीपी कट अबॉइकट कटा करके मीडिया के पास आ करके बेहूदगी वाली सवाल जब का जवाब देने का कोई अधिकार नहीं है तुमको अपनी उमर का इज़त खु नहीं ना तुम्हारे घर में भी उलाद है क्या बच्चे गलती नहीं करते हैं हम पैरेंस आज मैं पैरेंस होने के बारे मैं बात करे हूँ मैं भी एक माही हूँ हम पैरेंस इसकूल भेजते हैं मनमाना फिस देते हैं जो कहती हो वो करते हैं फिर भी बच्चे के साथ आप जब मिस्वेहब करते तो पैरेंस तो आपसे पूछेगा ही ना और आप इल्जाम लगाती है कि उसका चक्कर था अपति जनक समान था कथा मैडम को प्रिंस्पल को डूग मरना चाहिए डूग मरना चाहिए ऐसे ऐसे स्कूल को बंद होने की जवरत है और तुम जो कहती है कि आप अपने बच्चों को एक मौतरमा थी कहती है कि फ्रीडम इसके नाम पे कोई कुछ कह देता है बदनाम कर रहें अभी से कराई को मैडम के अगर वह अच्छी होती तो बच्चे को समझाती प्यार करती और उसको उसके इस्तिति के बारे में अबगत करती आपको मेरे गुस्थे से पता हिच चल गया होगा कि नाम से हमें कोई मतलब नहीं सोनम हो या कुमल हो प्रिंस्पल प्रिंस्पल है आखिल में यह जांच का अभिषे होना चाहिए कि अभिषेक राय और सोनम मिस्रा में क्या सम्मंध है और ये दो ही क्यों ये दो ही क्यों साच मिटाने पे लगे हुए हैं ये दो ही क्यों वो मासूम बच्ची की इज़त को तार-तार करने पे लगे हुए हैं मेडिया के सामने आते हैं बोल के चले जात मुह में आया कुछ भी बोल दी आगर यह सोनम मिस्रा की बच्ची के साथ होता तो कैसा होता इस्कूल खोला है पैरेंस के पैसे से, दुकान खोलते हो, पैरेंस को बुलाते हो, और कहते हो कि बच्चे को आने की क्या चुड़ो थे, एक मैडम आई पठा करके और बोलती है कि इस्कूल क्यों भेजते हो, तो दुकान क्यों खोलते हो, हमारे पैसे से चलता है, ने तो ये स सरकारी आई ये लिपे स्ट्रिक लगा करके जो आई हो ना पचर पचर करने मीडिया में अपना नाम कमाने के लिए freedom speech के बहाने कि क्यों parents अपने बच्चे को भेशते हैं तो दुकान बंद कर दो अब अगर सरकारी स्कूल के ववस्ता अच्छी होती तो साइद ये प्राइबेट स्कूल में कब का ताला लग गया होता फिर मैं सोनम मिस्रा के बारे में कहूंगी ये जाज का भिसा है कि अभिसे एक मिस्रा सोनम मिस्रा का क्या संबंद है क्यों ये दोनों ने बच्चों को इतना torture किया क्या कारण ने torture करने का 14 साल की मासूम बच्चे इसका सरीर देखिये जाके निरलज औरत, कलंकिरी हम भी एक बच्ची की मा है मैं एक बच्ची की मा होने के नाते पूछती हूँ कौन अधिकार दिया तुमको बच्चे हमने अगर जनम दिये है तो हम जब बच्चों के साथ इतना मिस्विहब नहीं करते हैं इसकूल में पैसा देते हैं तो बच्चे पराते हो फिरी में नहीं पराते हो बच्चे को संसकार देने के लिए इसकूल भेजते हैं और दुकान तुम लोग खोलती हो बुलाती हो पहले बच्चे को मारने के लिए बुलाई थी स्कूल किसे गरीब के बच्चे को मारने का अधिकार किस ने दे दिया स्कूल की मनमानी ऐसे ऐसे प्राइबेट स्कूल पर ताला लगना ही चाहिए ताकि हर स्कूल को ये समझ आए कि किसे भी बच्चे के साथ हम इस बेब नहीं कर सकते ऐसी ऐसी प्रिंस्पल को लात जुत्ता मार के बाहर करना चाहिए बाप कट बाली को तो दो थपर लगना चाहिए उस तो प्रिंस्पल के लाइक ही नहीं है रिजाइन देगी बोला कौर पहले रिजाइन दे के आती उसके बाद पचर पचर बोलती बुर्या मेरे सब्दों में जरूर गुसा आपको दिख रहा होगा, मेरे लहजों में अपसब्द आपको जरूर दिख रहा होगा, लेकिन ये अपसब्द एक मा का है, मैं किसी को अपसब्द नहीं कहती। लेकिन आप मैं फिर से कहूंगी कि सोनम मिसरा और अभी सेक मिसरा के रिस्ते को देखा जाए। सही तरीके से मैं वहां के पुलिस परसासन से अनुरोध करती हूँ कि इस पर जाज किया जाए इसके मुबाइल की जाज किया आखिर में इन दोनों की मुली वगत कितनी है। उम्र कैद होनी चाहिए और आप लोग अब अब अपनी आवाज को बुलंदी तक पहुचाए, सरकार तक कम से कम जल्द से जल्द फास्टेक के तहत इसको दोनों को उम्र कैद की सजा मिलने चाहिए। कर दोनों को सभाज की निए तक मिलने तक कि एसको बुलंदी चाहिए।